मंगल यान और चंद्रयान की कामियाबी के बाद इस रोग गगन यान की तैयारी में जुटा है और तभी से देश के लोगों की दिल्चस्पी भी अंतरिक्ष से जुड़ी खबरों में होने लगी है इसलिए आज आज आपको नासा से जुड़ी एक ऐसे खबर से रूबरू कराते हैं जो आपके लिए न सिर्फ ग्यान वर्थक होगी बलकि नई भी होगी नासा से खबर आ रही है कि उसका कारगो शिप स्पेस एक्स ड्रैगन अंतरिक्ष में अठक गया है इस अठकनी से मतलब है उसे प्रत्वी पर लैंड करना था लेकिन वो लैंड नहीं कर पा रहा है दरसल इस स्पेस एक्स ड्रैगन को तीन जनवरी को जमीन पर उतरना था लेकिन अब ये पाँच जनवरी को इंटरनाशनल स्पेस स्टेशन से रमाना होगा और साथ जनवरी को प्रत्वी पर लोटेगा सवाल आपके मन में ये भी आ रहा होगा कि इस कार्गो शिप स्पेस एक्स ड्रैगन को भेजा किस ने जैसा कि इसके नाम से पता चल जाता है कि ये सामान को ढोने वाला शिप है तो इसमें सामान होगा जी हां, बिल्कुल इस कार्गो शिप में धेर सारे वैज्ञानिक प्रयोगों के उपकरणों के अलावा कुछ जीव भी हैं, जिसे एस्ट्रोनाट्स प्रिस्टीना कोच और जेसीका मीर ने इस शिप में रखा है, ये दोनों अभी स्पेस स्टेशन पर ही हैं इस कार्गो शिप को पांच जनवरी को रात सबा नव बजे स्पेस स्टेशन से रवाना किया जाएगा, जिसे प्रित्वी तक आने में दो दिन लग जाएंगे, और ये साथ तारीख को सुबह करीब पौने ग्यारा बजे अमेरिका के केलफोर्निया के लॉंग बीच से दक्ष अब सवाल हिए कि स्पेस स्टेशन से इन शिप में क्या भीजा है, तो आपको बदा दे कि इसमें 3600 पांड यानि कि 1632 किलोग्राम के बहुत जरूरी वय्यानिक उपकरन, प्रयोग शाला में उपयोग किया गया केमिकल आदी है, साथ ही इसमें एक चूहा, खराब बैटरिय और एक माइक्रोसकोपिक जीव भी है, इसी कार्गोशिप में रेडियेशन से लड़ने वाला केमिकल भी रखा है, जिससे ये पता चलेगा कि प्रित्वी के इंसानों पर कम तीवरता के रेडियेशन का क्या असर होता है, और उसे इससे बचने के लिए क्या क्या करना होगा चुहे को इसलिए स्पेस स्टेशन भेजा गया था ताकि अंतरिक्ष में रहने के दौरान इसके शरीर पर होने वाले बदलाओं का अध्ययन किया जा सके, इसका फाइदा ये होगा कि प्रित्वी पर मास पेशियों और हट्टियों से जुड़ी बीमारीयों का इलाज आसां ये वहां के मौसम से कितना सुलफ हो पाते हैं? ये भी आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि कार्गो शिप कहां आटका है? तो इसका जवाब ये है कि ये अंतर वास्ट्रिय स्पेस स्टेशन के कनाड़ा आम टू में आटका हुआ है इस आम के जरीये ही कार्गो शिप या अन खराब है इस वजह से स्पेस एक्स की वापसी चार दनों के लिए टाल दी गई है अमेरीकी मौसम विभाग के मताबिक लैंडिंग के लिए के पास फ्रशान्त महसागर में मौसम बेहत खराब है ऐसे में कार्गो शिप को ज्यादा नुकसान हो सकता है और उसमें रखा सामान भी खराब हो सकता है तो ये थी नासा के कार्गो शिप से जूरी जानकारी वी के नूज बिरो रपॉर्ट